हेलो एवरीवन, आपका हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम आपका जो सब्जेक्ट है Understanding Ambedkar, इसका unit 3 का टॉपिक करेंगे। तो unit 3 जो है इसमें आपको पढ़ना है कि Ambedkar जो थे उनके महिलाओं के बारे में क्या विचार थे। उन्होंने फीमेल लिबर्टी यानी कि महिलाओं की आज़ादी के बारे में, महिलाओं के अधिकार के बारे में, फीमेल राइट्स के बारे में क्या-क्या कहा। इसके अलावा उन्होंने कानून में कौन-कौन से ऐसे बदलाव करने को कहा जिनसे महिलाओं की स्थिति सुधर पाए। Hindu code bill, uniform civil code यानी कि समान नागरिक संहिता, ये सब इस वीडियो में हम जानेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। बिफोर स्टार्टिंग, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको टाइम से मिलती रहे। साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो आइए स्टार्ट करते हैं, जानते हैं महिलाओं के बारे में Ambedkar का क्या दृष्टिकोण था, क्या-क्या उन्होंने बताया महिलाओं के अधिकारों के बारे में, क्या-क्या उन्होंने विचार प्रकट किए। तो आइए जानते हैं। अब कुछ लोग मानते हैं कि जो Ambedkar थे वो सिर्फ दलित वर्ग के लोगों तथा शोषित वर्ग के लोगों के अधिकारों के बारे में सजग थे, लेकिन ऐसी बात नहीं है। जो Ambedkar थे उन्होंने ना केवल दलित तथा शोषित वर्गों के अधिकारों की बात की, बल्कि उन्होंने महिलाओं की सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक स्थिति में सुधार करने की, इम्प्रूवमेंट करने की बात भी कही। Ambedkar मानते थे कि महिलाएं जो है उनको भी सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक स्थिति सुधार करने का अवसर मिलना चाहिए। Ambedkar मानते थे महिलाओं की जो स्थिति है सामाजिक स्तर पर, आर्थिक स्तर पर, राजनीतिक स्तर पर, उसमें बदलाव होना चाहिए ताकि महिलाएं भी अपना विकास कर सकें। इन सब के लिए Ambedkar ने काफ़ी मुख्य योगदान दिया। उन्होंने बहुत सारी ऐसी कानून में बदलाव करने की सिफारिशें की जिससे जो महिलाएं हैं उनकी स्थिति सुधर सके। Ambedkar मानते थे कि किसी भी समाज में अगर हमें ये देखना है कि ये समाज कितना विकसित है, इस समाज में प्रगति कितनी हो गई है या ये समाज कितना ज़्यादा प्रगतिशील है, अगर हमें ये देखना है तो सबसे बेहतर तरीका है कि हम उस समाज में महिलाओं की स्थिति देख लें। Ambedkar मानते थे कि किसी भी समाज को विकसित करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उस समाज की जो महिलाएं हैं उनकी स्थिति अच्छी हो, क्योंकि महिलाओं की स्थिति अच्छी होगी तभी समाज विकसित हो पाएगा, समाज की उन्नति हो पाएगी। उन्होंने अपने जीवन काल में महिलाओं के अधिकारों के लिए काफ़ी अहम कदम उठाए। उन्होंने हिंदू कोड बिल का प्रस्ताव रखा, समान नागरिक संहिता पर भी उन्होंने अपने विचार दिए, जो कि हम आगे पढ़ेंगे। चलिए अब जानते हैं Ambedkar जो थे उनका महिलाओं के प्रति क्या दृष्टिकोण था, क्या नज़रिया था। Ambedkar जो थे उन्होंने महिलाओं की स्थिति को लेकर काफ़ी गहराई से चिंतन किया। जब उन्होंने देखा कि महिलाओं के साथ भी प्राचीन समय से अब तक काफ़ी ज़्यादा असमानतापूर्ण व्यवहार किया जा रहा है, महिलाओं के साथ भी काफ़ी अत्याचार किया जा रहा है, तो Ambedkar जो थे उनको महिलाओं की असमान स्थिति के बारे में जानकर काफ़ी चिंता हुई। एंड इस, एंड इसीलिए Ambedkar जो थे उन्होंने भारतीय समाज में महिलाओं की असमान स्थिति के खिलाफ आवाज़ भी उठाई। Ambedkar ने कहा, जब तक महिलाओं को समान अधिकार नहीं मिलेंगे, जब तक महिलाओं को इक्वल राइट्स नहीं मिलेंगे, तब तक किसी भी तरीके का सुधार जो है वो अधूरा माना जाएगा। चाहे हम समाज में कितना ही राजनीतिक रूप से, आर्थिक रूप से या सामाजिक रूप से कितना ही सुधार क्यों ना कर लें, वो सब व्यर्थ होगा जब तक महिलाओं को समान अधिकार नहीं मिलेंगे, इक्वल राइट्स नहीं मिलेंगे तब तक। Ambedkar जो थे वो मानते थे कि भारतीय समाज में महिलाओं की दुर्दशा का जो मुख्य कारण है वो जाति व्यवस्था है तथा पितृसत्तात्मक समाज की ये जो अवधारणा है जो कि लोगों के मन मस्तिष्क में बैठी हुई है, ये सबसे मुख्य कारण है महिलाओं की दुर्दशा का। इस वजह से Ambedkar जो थे उन्होंने कहा कि जाति व्यवस्था तथा पितृसत्ता के बारे में कुछ ऐसा कानून बनाना चाहिए जिससे महिलाओं की स्थिति सुधर सके, जिससे जो महिलाएँ हैं जो अभी अपने अधिकारों से वंचित है वो अपने अधिकारों के बारे में लड़ सकें, जागरूक हो सके। तो इसी वजह से Ambedkar जो थे उन्होंने हिंदू कोड बिल पेश करने का प्रस्ताव रखा संसद में। ठीक है, वो हम आगे जानेंगे हिंदू कोड बिल के बारे में। फिलहाल यहाँ पर देखिए Ambedkar जो थे वो मानते थे कि अगर हमें महिलाओं की स्थिति सुधारनी है तो सबसे ज़रूरी क्या है कि महिलाओं को हम आर्थिक रूप से सशक्त बनाएं, क्योंकि जब महिलाएँ आर्थिक रूप से सशक्त होगी तो महिलाएँ सामाजिक रूप से भी सशक्त हो पाएगी। Ambedkar मानते थे क्योंकि महिलाएँ समाज का एक मुख्य हिस्सा है तो महिलाओं के विकास के बिना, महिलाओं की उन्नति के बिना समाज की उन्नति भी नहीं हो सकती। Ambedkar ने कहा कि महिलाओं की शिक्षा, उनके अधिकार तथा सामाजिक भूमिका के प्रति उनको जागरूक करने का हमें प्रयास करना चाहिए। एंड इसी कारण Ambedkar जो थे उन्होंने काफ़ी प्रयास किया महिलाओं की शिक्षा को उच्च स्तर तक पहुंचाने का, महिलाओं की शिक्षा, महिलाओं के अधिकारों तथा महिलाओं की सामाजिक भूमिका के प्रति जागरूकता फैलाने का भी Ambedkar ने काफ़ी प्रयास किया।
Ambedkar ने महिलाओं को समाज में समान अधिकार दिलाने के लिए कानूनी सुधारों की वकालत की। उन्होंने कहा कि जब तक हमारे देश का कानून ही महिलाओं के साथ समान व्यवहार नहीं करेगा, तब तक लोग भी, समाज भी महिलाओं को समानता नहीं देगा। तो इसलिए Ambedkar ने कहा कि सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है कि ऐसे कानून बनाए जाए जो कि महिलाओं को समान अधिकार दें, जो कि महिलाओं के साथ समान व्यवहार करें। एंड इसी वजह से उन्होंने कानून में सुधार करने की मांग की। Ambedkar जो थे उन्होंने समाज सुधार के लिए महिलाओं के अधिकारों की लड़ाई को और तेज़ी से बढ़ाया। Ambedkar मानते थे कि महिलाओं के अधिकारों के लिए हमें लड़ना होगा, तभी समाज का विकास हो पाएगा, तभी सामाजिक न्याय मिल पाएगा हर व्यक्ति को। एंड इस वजह से उन्होंने कहा कि वो महिलाओं की शिक्षा तथा महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण पर जोर देंगे। इसी वजह से Ambedkar ने महिलाओं की शिक्षा तथा आर्थिक रूप से उन्हें सशक्त बनाने पर जोर दिया। Ambedkar मानते थे कि ये जो मानसिकता है कि जो महिलाएं हैं वो सिर्फ घरेलू कामकाज तक ही सीमित रहेगी, ये मानसिकता गलत है। एंड इसी वजह से Ambedkar ने उस मानसिकता का विरोध किया जो ये कहते थे कि महिलाओं को समाज में बराबरी के अधिकार नहीं मिलने चाहिए, क्योंकि महिलाओं की जगह जो है वो घरेलू कामकाज तक है। इस मानसिकता का Ambedkar ने विरोध किया। Ambedkar ने कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो महिलाएं हैं उनको सिर्फ घर तक, घर की चार दीवारी तक सीमित रखा जाए। Ambedkar मानते थे कि महिलाओं को समाज में बराबर का दर्जा मिलना चाहिए जैसे पुरुषों को मिलता है। एंड इसी बात के लिए Ambedkar जो थे उन्होंने महिलाओं का काफ़ी समर्थन किया तथा उन लोगों का विरोध किया जो महिलाओं को घरेलू कामकाज तक सीमित रहने की बात करते थे। इसके अलावा Ambedkar ने कहा कि जो महिलाएं हैं उनको भी, उनको खुद भी अपने अधिकारों के लिए, अपनी पहचान के लिए लड़ना चाहिए, क्योंकि जब तक महिलाएं अपने अधिकारों के लिए लड़ाई नहीं करेगी, जब तक महिलाएं अपने अधिकारों के लिए समाज के सामने नहीं आएगी, तब तक समाज के लोग भी महिलाओं को समान अधिकार नहीं देंगे। इसलिए वो मानते थे कि महिलाओं को समान अधिकार प्राप्त करने के लिए खुद अपनी पहचान बनाने के लिए आगे आना होगा। अब ऐसा नहीं था कि Ambedkar सिर्फ महिलाओं की सामाजिक स्थिति को लेकर चिंतित थे, बल्कि उन्होंने महिलाओं की आर्थिक तथा राजनीतिक स्थिति को सुधार करने के लिए भी काफ़ी संघर्ष किया।
उनका मानना था कि महिलाओं को राजनीतिक तथा कानूनी अधिकार दिए बिना समाज में समानता स्थापित नहीं की जा सकती। Ambedkar मानते थे अगर हमको एक समतामूलक समाज का निर्माण करना है, अगर हमको समाज में समानता बढ़ानी है, अगर हमें समाज में समानता स्थापित करनी है तो तब तक संभव नहीं हो पाएगा जब तक महिलाओं को समान कानूनी अधिकार नहीं दिए जाएंगे, जब तक महिलाओं को राजनीतिक अधिकार नहीं मिलेंगे। इसलिए Ambedkar ने कहा कि महिलाओं को राजनीतिक अधिकार भी दिए जाने चाहिए, तभी समाज आगे बढ़ पाएगा। Ambedkar जो थे उन्होंने महिलाओं के लिए अलग-अलग कानून बनाने की, अलग-अलग नीतियाँ बनाने की पेशकश रखी संसद में भी। समय-समय पर उन्होंने महिलाओं के अधिकारों के लिए संघर्ष किया। जैसे Ambedkar जो थे उन्होंने महिलाओं के लिए मातृत्व अवकाश यानी कि मैटरनिटी लीव का प्रोविज़न रखा। उन्होंने कहा कि महिलाओं को मातृत्व अवकाश यानी कि मैटरनिटी लीव मिलनी चाहिए। इसके अलावा काम के सुरक्षित तथा स्वच्छ माहौल, समान वेतन की व्यवस्था पर भी उन्होंने जोर दिया। तो इससे हम जान सकते हैं कि जो Ambedkar थे उन्होंने महिलाओं के बारे में कितने अधिकारों की मांग की एंड वो काफ़ी चिंतित थे महिलाओं की सामाजिक स्थिति को लेकर, इसलिए उन्होंने अलग-अलग कानून बनाने का प्रस्ताव रखा समय-समय पर। आइए अब जानते हैं हिंदू कोड बिल क्या था। हिंदू कोड बिल बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर एक क्वेश्चन ज़रूर आता है एग्जाम में, तो आप कंप्लीट देखिएगा इससे अच्छे से। तो देखिए हिंदू कोड बिल जो था ये एक प्रस्ताव था जो कि Ambedkar ने संसद में पेश किया था, जिसमें उन्होंने महिलाओं को कुछ मुख्य अधिकार देने की मांग रखी। Ambedkar जो थे उन्होंने इसको पेश किया जब संसद में, तो इसका भारी विरोध हुआ, क्योंकि जितने भी लोग थे उन्होंने इसको समर्थन देने से मना कर दिया। जितने भी लोग थे वो मानते थे कि जो महिलाएं हैं उनकी जो स्थिति है वो नहीं सुधरनी चाहिए, इसलिए उन्होंने हिंदू कोड बिल का विरोध किया एंड इसीलिए उस टाइम ये पारित नहीं हो पाया, मतलब उस टाइम ये लागू नहीं हो पाया था। बट बाद में एक एक करके जो प्रोविजंस थे हिंदू कोड बिल के उनको लागू किया गया। तो आइए देख लेते हैं एक बार हिंदू कोड बिल था क्या। तो देखिए हिंदू कोड बिल जो था ये 1948 में Ambedkar ने तैयार किया तथा इसको संसद में पेश किया। यह बिल हिंदू समाज में महिलाओं को कानूनी रूप से बराबरी का अधिकार दिलाने के लिए था। मतलब कि इसमें कहा गया था कि जो महिलाएं हैं उनको समान रूप से अधिकार दिए जाने चाहिए समाज में। हिंदू कोड बिल का उद्देश्य था हिंदू महिलाओं को संपत्ति में अधिकार दिलवाना, विवाह तथा तलाक में समानता तथा गोद लेने के अधिकारों में सुधार करना।
आइए अब जानते हैं हिंदू कोड बिल के कुछ प्रमुख प्रावधान क्या थे। तो हिंदू कोड बिल जो था इसमें ये कहा गया था कि जो महिलाएं हैं उनको अपने पिता की संपत्ति में बराबरी का अधिकार मिलना चाहिए। Ambedkar जो थे वो मानते थे कि जैसे पुरुषों का अधिकार होता है पिता की संपत्ति में, पैतृक संपत्ति में, वैसे ही महिलाओं का भी अधिकार होना चाहिए। एंड इसलिए हिंदू कोड बिल में उन्होंने ये प्रावधान रखा कि महिलाओं को संपत्ति में बराबरी का अधिकार मिलना चाहिए। दूसरा जो प्रोविज़न था वो था तलाक लेने का अधिकार। उस टाइम पर महिलाओं को तलाक लेने का अधिकार नहीं था, लेकिन ये जो हिंदू कोड बिल था इसमें Ambedkar ने कहा कि महिलाओं को तलाक लेने का अधिकार दिया जाना चाहिए, क्योंकि जब आप इतिहास देखेंगे खोलकर तो इतिहास में हमें कहीं भी देखने को नहीं मिलता कि महिलाओं ने तलाक लिया हो, क्योंकि उस टाइम पर तलाक जैसा को, कोई भी प्रोविज़न था ही नहीं। चाहे जो पुरुष है वो महिला के साथ कैसा भी व्यवहार करे, महिला को अधिकार नहीं था कि वो उससे अलग हो पाए विवाह के बाद, यानी कि तलाक लेने का कोई अधिकार नहीं होता था उस टाइम पर। सबसे पहली बार तलाक लेने का जो अधिकार था ये Ambedkar ने, जो डॉक्टर भीमराव Ambedkar जी थे, उन्होंने पेश किया। उन्होंने कहा कि महिलाओं को तलाक लेने का अधिकार होना चाहिए ताकि वो अपनी स्थिति में सुधार कर सकें। इसके अलावा बहुविवाह पर प्रतिबंध भी इसमें लगाया गया कि जो पुरुष है वो एक से ज़्यादा विवाह नहीं कर सकते, क्योंकि उस टाइम पर बहु विवाह भी कई बार कई जगह देखने को मिलते थे कि एक से ज़्यादा विवाह किए गए हों। एंड इस चीज़ पर Ambedkar ने प्रतिबंध लगाया हिंदू कोड बिल के द्वारा। हालांकि आप ध्यान रखिएगा कि ये अभी प्रस्ताव था जो कि Ambedkar ने पेश किया था संसद में, लेकिन ये पारित नहीं हो पाया था। ये उस प्रस्ताव के कुछ मुख्य बातें थी जो कि उसमें लिखी गई थी। हिंदू कोड बिल के कुछ मुख्य ये प्रस्ताव थे जो कि Ambedkar ने पेश किए थे हिंदू कोड बिल में, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इसमें एकल विवाह की व्यवस्था के बारे में कहा गया था। इसमें यह कहा गया था कि जो विधवा महिलाएं हैं तथा जो बेटियां हैं उनको संपत्ति में अधिकार मिलना चाहिए समान रूप से, तथा गोद लेने की प्रक्रिया में महिलाओं के अधिकार का संरक्षण होना चाहिए। तो ये कुछ मुख्य बातें थी, कुछ मुख्य प्रस्ताव थे, कुछ मुख्य प्रावधान थे हिंदू कोड बिल के। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। एक क्वेश्चन ज़रूर आता है हिंदू कोड बिल के ऊपर, तो आप ये ज़रूर पढ़ के जाइएगा।
आइए अब देखते हैं फिर जब Ambedkar ने ये प्रस्ताव रखा संसद में तो क्या होता है। तो देखिए, Ambedkar जी ने ये प्रस्ताव जब रखा संसद में, जब ये बिल पेश किया, तो भारतीय समाज के जो रूढ़िवादी तत्व थे, जो पारंपरिक तथा रूढ़िवादी विचारधारा वाले लोग थे, उन्होंने इसका तीव्र विरोध किया, क्योंकि वो मानते थे कि अगर ये बिल पास हो गया, अगर ये हिंदू कोड बिल पास हो गया, अगर इसको इम्प्लीमेंट कर दिया गया, लागू कर दिया गया, तो महिलाओं की स्थिति में सुधार हो जाएगा। एंड वो लोग जो कि रूढ़िवादी सोच रखते थे, वो ऐसा नहीं चाहते थे कि महिलाओं की स्थिति में कोई ऐसा सुधार हो। तो जो रूढ़िवादी लोग थे, रूढ़िवादी विचारधारा के लोग थे, उन्होंने इसका विरोध किया। उन्होंने कहा कि ये धार्मिक परंपरा के खिलाफ है तथा उन्होंने इसको समाज में एक बड़ी सामाजिक तथा धार्मिक क्रांति के रूप में देखा। अब Ambedkar जो थे उनको सामान्य जनसंख्या से तो विरोध मिला ही, बट जो संसद के लोग थे, जो संसद के सदस्य थे, उन्होंने भी हिंदू कोड बिल को समर्थन नहीं दिया। उन्होंने भी Ambedkar का भारी विरोध किया, हिंदू कोड बिल का भारी विरोध किया। Ambedkar जो थे उनको काफ़ी ज़्यादा विरोध सहना पड़ा इसके लिए, एंड इस बिल को फिर वो पारित नहीं कर पाया, मतलब कि इम्प्लीमेंट ये नहीं हो पाया। जब Ambedkar ने इतनी कोशिश की कि ये बिल पारित हो जाए, लेकिन सभी ने उनका विरोध किया, संसद में भी उनको समर्थन नहीं मिल पाया, तो फाइनली Ambedkar जी जो थे उन्होंने केंद्रीय मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया, रिज़ाइन कर दिया, क्योंकि वे महिलाओं के अधिकारों को लेकर समझौता नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने विरोध के रूप में क्या किया, रिज़ाइन दे दिया, इस्तीफा दे दिया केंद्रीय मंत्रिमंडल से। उसके बाद जब नेहरू सरकार आई तो नेहरू सरकार ने हिंदू कोड बिल को टुकड़ों में विभाजित किया, मतलब कि जो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, जब उनकी सरकार आई तो उन्होंने देखा कि हिंदू कोड बिल जो है इसका भारी विरोध हो रहा है, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हिंदू कोड बिल के जो प्रावधान हैं उनको एक साथ नहीं बल्कि अलग-अलग पारित किया जाए। तो उन्होंने इसको टुकड़ों में विभाजित करके पारित किया, जैसे हिंदू विवाह अधिनियम, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम, हिंदू दत्तक तथा भरण पोषण अधिनियम, हिंदू अविभाजित परिवार अधिनियम, ये कुछ कानून बनाए गए। इन कानूनों के द्वारा महिलाओं की स्थिति में सुधार हुआ। आइए अब जानते हैं समान नागरिक संहिता क्या थी। तो देखिए, Ambedkar जो थे उन्होंने समान नागरिक संहिता का भी समर्थन किया।
समान नागरिक संहिता का मतलब होता है एक ऐसा कानून जो कि धर्म, जाति या लिंग के आधार पर भेदभाव किए बिना नागरिकों पर समान रूप से लागू हो। मतलब कि एक ऐसा कानून जो कि हर व्यक्ति पर समान रूप से लागू होगा, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, चाहे वो किसी भी जाति का हो या किसी भी लिंग का हो। तो समान नागरिक संहिता जो थी इसके बारे में Ambedkar ने समर्थन दिया। वो मानते थे कि ऐसा कानून होना चाहिए जो कि हर व्यक्ति पर समान रूप से लागू हो, जिसमें किसी के भी साथ कोई भी भेदभाव ना किया जाए। Ambedkar ने तर्क दिया कि धर्म के नाम पर अलग-अलग कानून होने से महिलाओं तथा अल्पसंख्यकों के अधिकारों का उल्लंघन होता है। उस समय क्या था, उस समय अलग-अलग कानून थे कि ये कानून पुरुषों के लिए होगा, ये कानून बहुसंख्यक लोगों के लिए होगा, ये कानून अल्पसंख्यकों के लिए होगा। तो Ambedkar जो थे उन्होंने तर्क दिया कि ऐसा कानून नहीं होना चाहिए जिसको अलग-अलग लोगों के लिए पारित किया जाए, बल्कि वो मानते थे कि कोई भी कानून बनता है तो वो सभी लोगों पर समान रूप से लागू होना चाहिए। उन्होंने कहा कि अलग-अलग कानून नहीं होना चाहिए, एक ही कानून होना चाहिए जो कि हर व्यक्ति पर समान रूप से लागू हो। क्योंकि जब कानून अलग-अलग होते हैं तो इससे क्या होता है, महिलाओं तथा अल्पसंख्यक लोगों के अधिकारों का उल्लंघन होता है। तो इसलिए उन्होंने समान नागरिक संहिता का प्रस्ताव रखा। उन्होंने कहा भारत जैसा लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक तथा धर्मनिरपेक्ष देश जो है इसमें समान नागरिक संहिता काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि इससे क्या होगा, इससे नागरिकों को समान कानूनी अधिकार मिल पाएंगे। ठीक है, तो इसलिए उन्होंने समान नागरिक संहिता का प्रस्ताव रखा। लेकिन इसमें विरोधाभास देखिए क्या देखा गया, जो समान नागरिक संहिता थी वो Ambedkar ने लोगों के लिए ही लागू करने की कोशिश की, लेकिन जितने भी लोग थे उन्होंने इसका विरोध किया। मुस्लिम तथा हिंदू दोनों समुदाय के पारंपरिक तथा रूढ़िवादी तत्वों ने इसका विरोध किया। इस कारण इसे संविधान में एक नीति निर्देशक तत्व के रूप में ही रखा गया। तो ये जो प्रोविज़न था, ये जो कानून था Uniform Civil Code, इसको इम्प्लीमेंट नहीं किया गया क्योंकि इसका भारी विरोध हुआ। इसी वजह से फिर क्या निर्णय लिया गया, ये निर्णय लिया कि इसको कानून नहीं बनाया जाएगा बल्कि डीपीएसपी यानी कि दिशा निर्देशक तत्व या नीति निर्देशक तत्व में इसको रखा जाएगा। तो उस समय क्या किया गया, क्योंकि इसका विरोध हो रहा था समान नागरिक संहिता का, तो इसीलिए इसको कानून बनाने की जगह है, इम्प्लीमेंट करने की जगह है, क्या किया गया, इसको नीति निर्देशक तत्व के रूप में रखा गया, यानी कि ना लागू होने वाला एक कानून। हालांकि Ambedkar मानते थे तथा Ambedkar की इच्छा थी कि भविष्य में इसको लागू किया जाए जब हमारा समाज प्रगतिशील हो जाए।
लेकिन अब तक इसे नीति निर्देशक तत्व में ही रखा गया है, अब तक इसे लागू नहीं किया गया है। आइए अब निष्कर्ष देख लेते हैं। डॉक्टर भीमराव Ambedkar जो थे उनका महिलाओं के अधिकारों तथा समानता के प्रति दृष्टिकोण जो था वो भारतीय समाज के पुनर्निर्माण तथा महिलाओं की स्थिति में सुधार के लिए बहुत ही मुख्य माना जाता है। Ambedkar ने जो भी कार्य किया महिलाओं की स्थिति में सुधार के लिए, उससे महिलाओं को काफ़ी लाभ मिला। उन्होंने महिलाओं को सामाजिक, राजनीतिक तथा आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए अपने जीवन काल में कई महत्वपूर्ण कदम उठाए, जैसे हिंदू कोड बिल, समान नागरिक संहिता जैसे मुद्दों पर Ambedkar ने अपनी राय रखी, अपना प्रस्ताव पेश किया। हालांकि वो इसको पारित नहीं कर पाए, लेकिन आज महिलाओं की स्थिति में जो भी सुधार है वो कहीं ना कहीं Ambedkar जी की वजह से ही है। एंड Ambedkar जी जो थे उनका काफ़ी मुख्य रोल, काफ़ी मुख्य भूमिका उनकी मानी जाती है महिलाओं की स्थिति में सुधार के लिए। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें एंड कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें एंड वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिए। Thank you.